स्टूडेंट्स, आज हम Fluid Mosaic Model के बारे में पढ़ेंगे। ये Fluid Mosaic Model जो है Plasma Membrane का या मेम्ब्रेन का, वो सिंगर और निकोलसन के द्वारा 1972 में प्रपोज किया गया। 1972 में ये प्रपोज हुआ तो बुक्स में आते आते थोड़ा इसको और समय लग गया। उस समय लिटरेचर की हालत ज़रा दूसरे तरह थी से थी, जैसे आजकल इंटरनेट मीडिया सब बहुत एडवांस है, तुरंत तुरंत हम, हम लोग चीज़ों को जान जाते हैं। पहले ऐसा नहीं होता था। जब हम लोग पढ़ते थे उस समय हम लोग एमएससी तक इस मॉडल को नहीं पढ़े थे, उसमें जस्ट ये आ रहा था 72 का है, आते आते बुक्स में 75 76 हो गया, तब तक हम लोग पास होके निकल गए। और जब हम लोग टीचिंग में भी आ गए तो ये बहुत सालों तक पूछा नहीं जाता था। हम लोग जब फिर रिसर्च में गए और वहाँ अच्छी बुक्स देखे तो ये वह कह रहे ये तो हम लोग पढ़ा नहीं रहे हैं। तो हम लोग आगे आके फिर इसको, इस मॉडल को हम लोग एग्ज़ाम्स में हम लोगों ने देना शुरू किया। और ये रिसेंट मॉडल है मेम्ब्रेन का, आप ये समझिए कि हम लोगों के बाद पढ़ाई के बाद का है, तो इसका इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा हो जाता है। सिंगर और निकोलसन ने 1972 में इस Fluid Mosaic Model को दिया। बच्चों, जैसे कि स्टूडेंट्स, ये फ्लूइड के मतलब हो गए तरल, मोज़ेक के मीनिंग होती है चित्रकारी, तो तरल भी है और चित्रकारी भी है। तो ये जो मेम्ब्रेन का ऑर्गेनाइजेशन है, मेम्ब्रेन का जो स्ट्रक्चर है, वो कुछ मोज़ेक टाइप है। हम लोगों के घरों में फर्श में मोज़ेक लगाया जाता है। तो मोज़ेक में क्या होता है, सीमेंट और सैंड का हम लोग घोल बनाते हैं, उसमें मोज़ेक के पार्टिकल्स रंग बिरंगे छोटे बड़े सब तरह के पार्टिकल्स डाल देते हैं, फिर उसको करके फिर उसको मशीन से घिसते हैं। कोई पार्टिकल बहुत नीचे पड़ जाता है, कोई पार्टिकल ऊपर आ जाता है, कोई किसी तरह से घिसा रहता है। तो एक्चुअली उस तरह का मॉडल जो है, इनिशियली सिंगर और निकोलसन ने Fluid Mosaic Model को इस तरह से प्रपोज किया। उसमें ये बताया कि ये फास्फोलिपिड की बाई लेयर है और इसमें बीच-बीच में कहीं-कहीं पर ये प्रोटीन्स जो हैं इंसर्टेड हैं, उसके बीच में इंटरकैलेटेड हैं। फिर थोड़े ही समय के बाद ये अपडेट किया गया इस वर्जन को। अ, बहुत सारी रिसर्चेज हुई, बहुत सारी टेक्निक्स आ गई, फ्रीज फ्रैक्चर फ्रीज जिसके द्वारा मेम्ब्रेन को, अ, काट के उसको देखा गया तो पाया गया कि नहीं साहब इतना सिंपल नहीं है, बल्कि और उसमें चीज़ें हो गई हैं। तो ये फास्फोलिपिड की बाई लेयर तो है, मैं आपको बता दूं, this model emphasizes the dynamic quality of membrane organization. This dynamic quality, which is difficult to capture in diagrammatic sketches, is embodied in the mobility and interaction among various membrane components.
ये मेम्ब्रेन का जो ऑर्गेनाइजेशन है, स्ट्रक्चर है, इसको हम किसी डायग्राम में, किसी स्केच में इसलिए नहीं ले सकते हैं क्योंकि ये डायनेमिक है, ये बराबर अपने को चेंज करता रह रहा है, इसलिए एक फिक्स स्ट्रक्चर देना बड़ा मुश्किल काम था। It is difficult to capture in diagrammatic sketches. बल्कि ये किस चीज़ में है, सम्मिलित है, इसके जितने भी मेम्ब्रेन के कंपोनेंट्स हैं सब आपस में इंटरेक्ट कर रहे हैं। और जैसे कभी आपने बारिश का पानी बहते हुए देखा होगा स्ट्रीट पर, सड़कों पर, तो बहुत सारे पार्टिकल्स उसमें ब-, बहते हुए ऊपर जा रहे हैं, नीचे आ रहे हैं, इस तरह से होते हुए जाते हैं। तो उसी तरह से समझिए कि, अ, मोज़ेक ऑफ प्रोटीन्स है, अब वो फ्लोट कर रहा है फ्लूइड ऑफ लिपिड में। जैसे कोई बोट, अ, पॉन्ड में फ्लोट करती है, कभी थोड़ा डूबती है, कभी उतराती है, तो ऊपर नीचे होती रहती है और एक जगह पर नहीं, उसी तरह से इसमें मोज़ेक जो पार्टिकल्स हैं वो आपस में इंटरेक्ट करते हैं। Uh, in this, uh, more recent model, the physical state of the lipid bilayer is emphasized. Lipid के फिजिकल स्टेट को इसमें एम्फेसिस दी गई। हम इसके पहले पढ़ चुके हैं डेनिली डॉब्सन मॉडल में कि लिपिड की, फास्फोलिपिड की बाई लेयर होती है। ये एक लेयर है, ये दूसरी लेयर है, फास्फोलिपिड की बाई लेयर। ये फास्फोलिपिड का हेड ग्रुप है जो कि हाइड्रोफिलिक है, ये हाइड्रोकार्बन चेन है जो कि हाइड्रोफोबिक है। तो दोनों हाइड्रोफोबिक आपस में एक तरफ है और ये, ये साइटोप्लाज्म है, इधर फ्लूइड होगा और extra cellular fluids cell membrane के बाहर होगा। तो दोनों तरफ ये जो फास्फोलिपिड का हेड है <coughs> इसका ओरिएंटेशन वाटर की तरफ है, इधर भी है फ्लूइड और इधर भी फ्लूइड, तो इसका ओरिएंटेशन उधर है। और ये जो इसका हाइड्रोकार्बन चेन है वो मेम्ब्रेन के मिडिल पोर्शन में आ रहा है, जहाँ इसका वाटर से कोई, अ, वास्ता नहीं है। अ, इसमें फिर जैसे हम देखते हैं कि अगर, अ, हम, अ, एम्फीपैथिक मॉलिक्यूल्स को, एम्फीपैथिक मॉलिक्यूल्स हो जिनमें एक तरफ पोलर ग्रुप हो और एक तरफ नॉन पोलर ग्रुप हो, इसको वाटर में अगर डाल दें तो उसका जो हेड ग्रुप होता है, जो फास्फोलिपिड का हेड ग्रुप होता है, उसका ओरिएंटेशन वाटर की तरफ होता जाता है चारों तरफ से, और टेल्स जो है बीच में जाके एक मिसली बना लेते हैं। तो इस प्रिंसिपल पर इसका फॉर्मेशन होता है फास्फोलिपिड की बाई लेयर। और फिर ये हुआ कि फास्फोलिपिड की बाई लेयर जो कि प्रीवियस मॉडल्स में अनब्रोकन लैमेला था, जो कि बिल्कुल कंटिन्यूअस सतह थी, अनब्रोकन थी, कहीं पर भी, भी टूटी हुई नहीं थी, इस मॉडल में वो जगह जगह पर छेदी गई है, भेदी गई है एट इंटरवल्स। देखिए यहाँ पर भी एक प्रोटीन मॉलिक्यूल है जो थोड़ा पार्शियल इसमें है और एक प्रोटीन मॉलिक्यूल्स पूरे के पूरे में है, यहाँ भी है, कुछ नीचे है। इस तरह से protein molecules, because it is frequently interrupted by the protein molecules, many of which would penetrate deeply into or even completely through the lipid bilayer. कुछ तो उसको पार्शियली भेद रहे हैं और कुछ इसको पूरा का पूरा छेद रहे हैं, भेद रहे हैं, जा रहे हैं। तो पहली बात तो ये आई कि जो फास्फोलिपिड की बाई लेयर है, जैसा कि डेनेली डॉब्सन मॉडल में कंटिन्यूअस लेयर थी, वो बात यहाँ रिजेक्ट कर दी गई। पहली बात रिजेक्ट हुई कि ये कंटिन्यूअस लेयर नहीं है। क्यों कंटिन्यूअस लेयर नहीं है? क्योंकि ये फ्रीक्वेंटली इंटरप्टेड है by the presence of protein molecules. जगह जगह पर प्रोटीन मॉलिक्यूल्स हैं और वो उस कंटिन्यूटी को देखिए, ये कंटिन्यूअस जा रहा है, यहाँ कंटिन्यूटी ख़त्म हो गई उसकी, फिर है, फिर दूसरा मॉलिक्यूल आ गया, तो कंटिन्यूटी इसकी नहीं रह गई। ये एक तरह से समझिए कि लिपिड की बाई लेयर तो है, फास्फोलिपिड की बाई लेयर तो है, लेकिन यह कि यह कंटिन्यूअस है, ये बात इस मॉडल में रिजेक्ट हो गई, पहली बात। दूसरी बात आई कि प्रोटीन्स के भी फिजिकल स्टेट को काफ़ी इसमें एम्फेसिस दिया गया। इसके पहले के मॉडल्स में प्रोटीन जो है फास्फोलिपिड बाई लेयर के दोनों एक्सटर्नल सरफेसेस पर, इधर भी और इधर भी, दोनों एक्सटर्नल सरफेसेस पर प्रोटीन की एक लेयर थी। फास्फोलिपिड के दोनों एक्सटर्नल सरफेसेस पर प्रोटीन की लेयर थी। तो इस चीज़ को भी इस मॉडल में रिजेक्ट कर दिया गया और कहा गया कि proteins rather than forming a continuous layer they are present in the form of particles, और वो उसमें से, उस पार्टिकल्स में से कुछ इसको पार्शियली छेद रहे हैं या भेद रहे हैं और कुछ पूरे के पूरे भेद रहे हैं। स्टूडेंट्स, प्रोटीन्स जो हैं इसमें दो तरह के होते हैं, एक इंटीग्रल प्रोटीन्स है, इंटीग्रल प्रोटीन, ये इंटीग्रल प्रोटीन है जो कि मेम्ब्रेन को छेद रहा है, पूरा पूरा भेद रहा है और उसे काफ़ी क्लोजली एसोसिएटेड है, काफ़ी क्लोजली एसोसिएटेड। और ये प्रोटीन मॉलिक्यूल्स भी जो हैं ये इसमें भी एम्फीपैथिक हैं। इसका बीच का जो पोर्शन है जो हाइड्रोकार्बन चेन के संपर्क में है वो भी थोड़ी सी नॉन पोलैरिटी रखता है, इसलिए वो इसके मेम्ब्रेन में है और इससे अपना हुक की तरह से अपने को इसमें बांधे हुए हैं। और ये जो उसके ऊपर का पोर्शन जो लिपिड बाई लेयर के, फास्फोलिपिड बाई लेयर के ऊपर थोड़ा प्रोजेक्ट कर रहा है, ये थोड़ा पोलैरिटी रखता है, पोलर होता है, इसलिए वाटर के कांटेक्ट में आने लगता है। नीचे भी साइटोप्लाज्म है, नीचे भी फ्लूइड है, तो इधर भी देखिए ये थोड़ा सा कहीं कहीं निकला हुआ दिखाई दे, दे रहा है। तो ये इसमें भी थोड़ी पोलैरिटी है। ये बीच का पोर्शन जो है ये इसका नॉन पोलर है। कुछ अमाइनो एसिड्स जो हैं इसको नॉन पोलैरिटी प्रोवाइड करती हैं और कुछ के एसोसिएशन से ये ऊपर जो है पोलर फॉर्मेशन हो जाता है, जिससे वाटर के कांटेक्ट में आने लगता है। इस फास्फोलिपिड बाई लेयर के बीच बीच में दो बातें हो गई, पहले हमने बता दिया, फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ कि फास्फोलिपिड की बाई लेयर है, लेकिन ये फास्फोलिपिड की बाई लेयर कंटिन्यूअस है, इस बात को Fluid Mosaic Model में रिजेक्ट कर दिया गया है। लिपिड की बाई लेयर है लेकिन वो फ्रीक्वेंटली प्रोटीन मॉलिक्यूल्स के द्वारा इंटरप्टेड है, उसमें इंटरप्शन है, उसमें रुकावट है, उसकी कंटिन्यूटी में रुकावट है। दूसरी बात ये कि इसके पहले के मॉडल्स में कहा गया कि प्रोटीन्स जो है फास्फोलिपिड बाई लेयर के एक्सटर्नल सरफेस पर कंटिन्यूअस लेयर बना रही है, जैसा कि आपने डैनियली डॉब्सन मॉडल में पढ़ा। तो इस मॉडल में ये कहा जा रहा है कि नहीं, प्रोटीन की भी फिजिकल स्टेट वैसी नहीं है जैसी पहले मॉडल्स में थी। प्रोटीन्स भी जो हैं वो पार्टिकल्स के रूप में हैं और वो ऐसे पार्टिकल्स हैं कि मैंने उसमें से बहुत सारे डीपली और इवन कम्प्लीटली, चाहे गहराई तक इस फास्फोलिपिड की बाई लेयर को ये भेद रहे हैं या पूरे के पूरे भेद रहे हैं और इनके पकड़ में हैं। और एक बात और जो है कि इस फास्फोलिपिड बाई लेयर के बीच-बीच में कोलेस्ट्रॉल भी पाए जा रहे हैं। ये कोलेस्ट्रॉल है, ये कोलेस्ट्रॉल के मॉलिक्यूल्स हैं जो फास्फोलिपिड के बीच-बीच में जगह-जगह पाए जाते हैं। कोलेस्ट्रॉल की संख्या कम ज़्यादा होना ये दूसरी बात है। कोलेस्ट्रॉल एनिमल सेल्स में थोड़ा ज़्यादा होगा और प्लांट सेल्स में कोलेस्ट्रॉल बहुत कम होगा।
फिर ये साइटोप्लाज्म है, साइटोप्लाज्म में देखिए बहुत सारी प्रोटीन्स होती हैं। ये एक्टिन फिलामेंट्स हैं, ये इंटरमीडिएट फिलामेंट्स हैं, ये पेरिफेरल प्रोटीन है। पेरिफेरल प्रोटीन जो है ये साइटोप्लाज्मिक सरफेस पर है। ये लिप फास्फोलिपिड बाई लेयर के अंदर इसका इंसर्शन या उसके अंदर ये नहीं है, पेनिट्रेट नहीं कर रहा है, ये बाहर है। इंटीग्रल में मेम्ब्रेन प्रोटीन बहुत क्लोजली एसोसिएटेड है। Peripheral membrane protein closely, uh, phospholipid bilayer से एसोसिएटेड नहीं, बल्कि उसके एक्सटर्नल सरफेस पर ये पाई जा रही है। तो इनिशियली जो Fluid Mosaic Model सिंगर और निकोलसन ने, अ, प्रपोज किया था, उसमें दो ही चीज़ें थीं, फास्फोलिपिड की बाई लेयर और प्रोटीन। जो अपडेटेड वर्जन आया उसमें ये हुआ कि नहीं, इतना तो है, इसमें कोलेस्ट्रॉल भी है, इसमें ये जो इंटीग्रल मेम्ब्रेन प्रोटीन्स हैं, ये सब इंटीग्रल मेम्ब्रेन प्रोटीन्स हैं, ये फास्फोलिपिड के हेड ग्रुप्स हैं, फास्फोलिपिड के ये सब हेड ग्रुप्स हैं, और इसमें कुछ एलिगो, ओलिगोसैकेराइड्स चेन्स लगी हुई हैं। जो कार्बोहाइड्रेट है, हमने आपको बताया कि तीन चीज़ें मिलकर मेम्ब्रेन के फॉर्मेशन में हेल्प करती हैं, लिपिड, फास्फोलिपिड, प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट। बहुत थोड़ा सा अमाउंट चाहा जाता है। तो ये देखिए, अगर वो प्रोटीन के साथ एसोसिएटेड है कार्बोहाइड्रेट तो, तो उनको कहेंगे ग्लाइको प्रोटीन, और अगर लिपिड के साथ एसोसिएटेड हैं तो उनको कहेंगे ग्लाइकोलिपिड। दो फॉर्म में ये मिलेंगे, ग्लाइकोलिपिड और ग्लाइकोप्रोटीन्स। ये साइटोप्लाज्म का हिस्सा है। नॉर्मल टेम्परेचर पर ये जो सेल मेम्ब्रेन है, Plasma Membrane है, ये फ्लूइड स्टेट में होती है, तरल रूप में होती है। तरल रूप में है तो सॉलिड नहीं है। सॉलिड क्यों नहीं है? क्योंकि बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो मेम्ब्रेन को सॉलिड होने से बचाते हैं। सॉलिडिफाई हो जाने के बाद लाइफ थोड़ा इजी नहीं रहेगी। तो देखिए, एक तो कारण उसमें कोलेस्ट्रॉल का भी बीच-बीच में होना जो है, उसको सॉलिड होने से, सॉलिड हो जाएगा तो फ्रैक्चर हो जाएगा, उसमें, अ, मेम्ब्रेन फट जाएगी। हम देख रहे हैं कि फिर इनिशियली कैसे प्रपोज किया था और आज के रूप में जो Fluid Mosaic Model है वो कैसे है, ये अपडेटेड वर्जन है। आप लोगों को अक्सर अब पुरानी बात तो नहीं पूछी जाती है, अ, Fluid Mosaic Model का अपडेटेड वर्जन पूछा जाता है। काफ़ी एग्जाम्स में इस तरह से बातें आती रहती हैं। ये एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड है। अब इसके आगे हम लोग कल मेम्ब्रेन फ्लूइडिटी के बारे में पढ़ेंगे, तो उसमें देखेंगे कि मेम्ब्रेन की फ्लूइडिटी कैसे होती है।